कब आएगा सांगा का वक्त और कितना इंतजार करना पड़ेगा सांगा को बहतर मैचस के लिए दोस्तो सांगा को कभी भी अंडरेस्टिमेट नहीं किया जा सकता क्योंकि सांगा एक बहतरीन रैसलर है ये बात सभी जानते हैं मगर सांगा के फैंस को इंतजार है कि कब सांगा हमें में स्ट्रीम के मैचेज में दिखाई देंगे और उनको भी WWE अपने प्रोमोज में एड करेगी और उनको हर हफते के शो में मैच लडने का मौका मिलेगा। सांगा को आए WWE में अब काफी वक्त हो चुका है मगर उनके करियर को लेकर कुछ प्लैनिंग नजर नहीं आ रही मगर हमें लगता है कि सांगा की अब एंडरी जल्द ही WWE के में मैचेज में होने वाली है जैसे कि वीर महान को इतनी ज्यादा शोहरत मिल रही है वैसे ही सांगा क करियर भी अब उठने वाला है तो उनके करियर में हमें तीन बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं और या तो हमें देखने को मिलेगी सीधा ही कॉंट्रवर्सी या फिर देखने को मिलेगा जाइंट रैसलर के साथ मुकाबला सांगा की कद काठी बहुत ही ज्यादा बढ मिल गया है मगर ओमास का करियर अब थोड़ा डाउन चल रहा है क्योंकि ओमास और ब्रॉंस टॉमें की कॉंट्रवर्सी का लोग इंतिजार कर रहे हैं इसी बीच सांगा को इतनी ज्यादा ट्रेनिंग और इतने ज्यादा ट्रेनिंग मैचेस लड़ते हुए देखकर ये या ब्रॉंस टॉमेंन में से किसी एक का मैच सांगा के साथ हो सकता है ये तो बात हो गए उनके बड़े मैचिस की अब बात करते हैं कॉंट्रॉवर्सी किसके साथ हो सकती है कॉंट्रॉवर्सी डव्यू डव्यू करवा सकती है सांगा की वीर महान या फिर किसी न्यू रैस तो मसाला बहुत ज्यादा बन जाएगा तो इसी चीज को लेकर इनकी कॉंट्रुवर्सी भी बन सकती है देखते हैं WWE इनको लेकर क्या सोचती है और वो तो हमें फ्यूचर में ही पता चलेगा दोस्तों आपको क्या लगता है सांगा की एंट्री कब हो सकती है WWE के ओफिशेल रिंग में कॉमेंट में जरूर बताईएगा और आपको क्या लगता है की सांगा इतना दम रखते हैं कि वो ब्रॉन्स ट्रॉमेंग और ओमास जैसे बलशाली रैसलर को हरा सकें ये बात भी कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर प्रेस करें बाबाई एंड थैंक्स पर वाचिए